नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शोभित और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Circular Motion की। वैसे देखा जाए तो बहुत ही छोटा टॉपिक है और इससे डायरेक्टली बहुत कम ही क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन जो भी क्वेश्चन बनते हैं उनको हम आज अच्छी तरीके से डिस्कस कर लेंगे। वीडियो छोटा ही रहने वाला है ये वाला, पर हम ट्राई करेंगे कि उन सारी चीज़ों को अच्छे से डिस्कस कर लिया जाए ताकि इससे आने वाला कोई क्वेश्चन अपने से बच ना पाए। इसके अलावा भाई देखो, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपको ये सारी चीज़ें अच्छी लग रही हैं, वीडियो अच्छे लग रहे हैं, कमेंट सेक्शन में आप हमें फीडबैक देते रहते हो, जो जिससे हम और भी चीज़ें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। पर चैनल तो सब्सक्राइब कर लिया करो यार, फिफ्टी परसेंट क्राउड बिना सब्सक्राइब करे देख रहा है। चैनल सब्सक्राइब कर लो, इसमें तुम्हारे कोई पैसे नहीं लगने। ऐप डाउनलोड कर लो, वहाँ पे मैं ये थोड़ा सा डिले हुआ मुझे नोट्स डालने में, लेकिन मैं नोट्स फॉर श्योर डाल ही रहा हूँ आगे के भी, तो आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको लग रहा है कि आपको अभी तक कोई sponsorship नहीं मिली है, तो हमारा एक नया batch शुरू होने वाला है बहुत जल्दी, जिसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो आप दिसंबर की sponsorship की प्रिपरेशन प्रॉपरली हमारे साथ रह करके कर सकते हैं। Okay guys, so now Circular Motion पे चलते हैं। Circular Motion, Circular Motion में क्या बोल रहा है कि Circular Motion is another example of two dimensional motion. Obviously बात है, टू डायमेंशन में ही हो रहा है। दूसरी बात क्या वो बोल रहा है, to create Circular Motion in a body it must be given some initial velocity and a force must then act on the body which is always directed at right angles to instantaneous velocity. मतलब यहाँ पे जो फोर्स होता है, ये वाला फोर्स जिसको हम सेंट्रीपिटल फोर्स भी बोलते हैं, और ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के हमेशा परपेंडिकुलर होता है, ये हमेशा याद रखना। और ये किसी भी पोजीशन पे देखोगे हर जगह पर ये परपेंडिकुलर दिख ही रहा होगा आपको। Since this force is always at right angles to the displacement, therefore no work done by the force on the particle. मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स के द्वारा किया गया वर्क डन जो होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स के द्वारा किया गया वर्क डन जो होता है वो हमेशा ज़ीरो होता है। इस पे दो छोटे क्वेश्चन बन सकते हैं जो कि मैंने आपको यहाँ बता दिए। इसके अलावा इसमें कुछ वेरिएबल्स होते हैं कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी क्या होती है। तो भाई आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे कोई पार्टिकल है सर्कल पे जा रहा है, तो आप अपने राइट हैंड की फिंगर को सर्कल पे रोटेट करो, थंब का जो डायरेक्शन होगा वो डायरेक्शन आपको देगा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अब बात ये आती है कि एंगुलर इस डायरेक्शन में कुछ चीज़ मूव तो कर नहीं रही है, आपने कैसे दे दिया, ये एक अलग कहानी है, बिल्कुल अलग ही स्टोरी है, बट फिलहाल हमें उसमें जाने का टाइम नहीं है। तो हम क्या बोलेंगे कि हम सीधा सीधा यहाँ पे एंगल, आर्क और थीटा इन सब में एक रिलेशन बनाते हैं। Angle equal to arc upon radius, तो arc equal to R theta आ जाता है। तो यहाँ पे हम बोलते हैं S equal to R theta, यहाँ से ही हम उसमें रिलेशन भी बनाते हैं। डिस्प्लेसमेंट, जब हम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो बस ये थोड़ा क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में आने लगता है। और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर वेलोसिटी जो होते हैं सब फ्री वेक्टर्स होते हैं, तो ज़्यादा उसमें नहीं घुस रहे हैं हम लोग, ठीक है। बस आप इतना याद रखो, क्योंकि एस ऐसे देखोगे तो S equal to theta cross R आएगा, या S equal to R theta बोल देते हैं। ऐसे ही वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी में रिलेशन निकालोगे तो ओमेगा क्रॉस आएगा, ओमेगा क्रॉस आर आएगा, और इसको हम v equal to R omega भी बोल देते हैं। टाइम पीरियड आपको पता है, एक सर्कल को, एक रिवोल्यूशन को कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसको हम बोलते हैं टाइम पीरियड। अगर उसको एक रिवोल्यूशन में टी सेकेंड का टाइम लग रहा है तो हम बोलेंगे कि उसका टाइम पीरियड टी है। और अगर हम पूछेंगे कि एक सेकंड में कितने रिवोल्यूशन कंप्लीट किए तो हम इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी की यूनिट क्या होती है, वन अपॉन एस या सेकेंड इनवर्स, या इसी को हम लोग बोलते हैं हर्ट्स। तो T equal to one by N होता है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलोगे तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी हम यहाँ से निकालते हैं, या एंगुलर वेलोसिटी देखोगे कि कोई पार्टिकल, वैसे तो आपको पता है कि एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, थीटा बाई टी होता है, मतलब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो अगर हम ये बोलेंगे कि उसने पूरा एक सर्कल ही कंप्लीट कर लिया तो मतलब उसने कितना एंगल किया कंप्लीट, टू पाई रेडियन। हमेशा रेडियन में ही डालना, डिग्री में मत डालना। तो उसने टू पाई रेडियन कंप्लीट किया, कितने टाइम में, टाइम पीरियड में कवर किया। तो ओमेगा में यानी एंगुलर वेलोसिटी में और इसमें क्या रिलेशन बनता है वो आपको आराम से दिखाई पड़ रहा है। और अगर वन बाई टी को आप एन लिख दोगे तो ओमेगा का वैल्यू टू पाई एन आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही एक एंगुलर एक्सेलरेशन आता है जो हमें d omega by d t से मिलता है, ठीक है, या d two theta over d t two से भी मिलता है। तो ये दो तीन चीज़ें हमारे पास आ गई हैं। इसके अलावा क्या होता है, एक टर्म मैंने पहले ही बताया सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के बारे में ज़रा ध्यान से सुनना। Acceleration acting on the object undergoing uniform circular motion is called centripetal acceleration. तो इसमें एक जो बहुत खास बात है वो ये है कि ये कोई अलग तरीके का, यहाँ पे मैंने देखो ये पॉइंट लिखा हुआ है कि सेंट्रीपिटल फोर्स जो होता है ना, लोगों को लगता है कोई अलग तरीके का फोर्स लग रहा है जिसका value M V square by R है। ऐसा नहीं होता यार। Centripetal force is not a new kind of force, it is just the resultant of all the forces acting radially inward and outward. तो जो पहले से ही फोर्सेस लग रहे होते हैं, जैसे सपोज करो कि हमने इस बॉडी को यहाँ पे रखा, एक रस्सी से बांधा और घुमाना शुरू कर दिया इस टेबल पे, तो यहाँ पे ऑब्वियसली एक टेंशन काम करने लगेगी यहाँ पे। तो ये जो टेंशन है फिलहाल यही टेंशन हमारे लिए एम वी स्क्वायर का काम करेगी। जैसे, अ, ये सन है और सन के अराउंड हम लोग मान लेते हैं कि ये सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, तो इन दोनों के बीच में जो एक फोर्स काम कर रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स, यही ग्रेविटेशनल फोर्स हमारे लिए क्या बन जाएगा, सेंट्रीपिटल फोर्स बन जाएगा। और यहीं से हम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन निकालेंगे। मतलब हमें अलग से कोई M V square by R नहीं रखना है। हाँ, जब हम लोग इसका प्रॉपर डेरिवेशन करते हैं, सी वर्मा में देखोगे तो एक बहुत बढ़िया सा डेरिवेशन दिया हुआ है जिससे आपको पता चल जाता है कि ए का value V square by R आता है या आर ओमेगा स्क्वायर आता है। कभी-कभी ऐसे फॉर्मूले भी, ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं। तो ये सब चीज़ें आती हैं और डेरिवेशन है, प्रॉपर डेरिवेशन है, बट हम जा नहीं रहे उसमें। तो बहुत लोगों को लगता है कि अच्छा अच्छा मतलब जब भी कोई बॉडी घूम रही होगी तो उस पर एक M V square by R नाम का एक फोर्स काम करेगा। नहीं भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी फोर्सेस पहले से ही काम कर रहे हैं उनके ही रिजल्टेंट को आपको ऐसा बनाना है। जो भी फोर्सेस काम कर रहे होंगे उनके ही रिजल्टेंट को आपको किससे इक्वेट करना है, M V square by R से इक्वेट करना है। इस चीज़ को याद रखना।
तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स के बारे में मैंने बता दिया। अब ऐसे ही एक बात आती है सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं कि सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल क्या होता है। तो भाई सेंट्रीफ्यूगल जो होता है उसने पहले ही बोल दिया it is an imaginary force due to incorporated effect of inertia. जब हम क्या करते हैं रोटेटेड फ्रेम में आकर के खुद ही बैठ जाते हैं, जैसे अगर हम कार में जाकर के बैठ जाएं और कार ऐसा राउंड कर रही हो तो हमें बाहर की तरफ एक फोर्स लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि हम कार के अंदर जाकर के बैठ गए। तो वो जो फोर्स हमें बाहर की तरफ लग रहा है that force, और वो एकदम सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वली होगा, तो that force is known as centrifugal force. तो आपको सेंट्रीपिटल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होता है इनका मैग्नीट्यूड सेम होता है, बस सेंट्रीपिटल को हम बोलते हैं वो रियल है, सेंट्रीफ्यूगल इमेजिनरी है। और इमेजिनरी क्यों है? क्योंकि वो स्यूडो फोर्स है, और स्यूडो फोर्स क्यों है? क्योंकि वो हमेशा तब फील होता है जब हम रोटेटेड फ्रेम में या रोटेटिंग फ्रेम में बैठते हैं, तब जा करके हमें वो फील होता है। तो आपको ये डिफरेंस याद रखना है क्योंकि ये डिफरेंस ही आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, सो मूविंग ऑन, इसमें बहुत सारी थ्योरी लिखी हुई है यार। Work done by centripetal force zero होता है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ और इस पर क्वेश्चन आ चुका है पहले, इस चीज़ को अच्छी तरीके से याद रखना। थोड़ा सा यहाँ पे एक, अ, फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है जो मैंने नहीं बताया था वहाँ पे, जो मुझे एक्चुअली बता देना चाहिए था। तो फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है, जैसे सपोज करो कि कोई बॉडी है skidding of a vehicle on a level road, तो हम क्या बोल रहे हैं कि when a vehicle takes a turn on circular path it requires centripetal force. जब ये, ये जो गाड़ी है ये सर्कुलर पाथ पे जब टर्न लेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि होगा क्या कि इसको एक सेंट्रीपिटल फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, और वो जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो उसको किसकी वजह से मिलेगा, फ्रिक्शन की वजह से, क्योंकि जब गाड़ी घूम रही होगी तो ये बाहर जाने की कोशिश करेगी और फ्रिक्शन अंदर की तरफ काम करेगा। तो जब हम इस फ्रिक्शन को M V square by R से इक्वेट करते हैं तो we square का वैल्यू आ जाता है म्यू आर जी, या वी का वैल्यू आता है root over mu R G. तो यहाँ से हम we safe निकालते हैं कि वो म्यू आर जी से लेसर या फिर इक्वल होना चाहिए। तो हमें अगर किसी रोड का फ्रिक्शन पता है और उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर पता है तो हम वहाँ पे वेलोसिटी निकाल लेते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि वेलोसिटी जब आप सपोज करो जम्मू से श्रीनगर जा रहे हो या कहीं ऐसे हिली एरिया में जा रहे हो तो वहाँ पे वेलोसिटी की लिमिट लिखी रहती है, तो वो लिमिट इसी तरीके से कैलकुलेट की जाती है और इसीलिए लिखी जाती है वहाँ पे। इसी तरीके से हम मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल भी जब मैग्नेटिक फील्ड पढ़ेंगे तब हम उसमें मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल को भी देखेंगे कि वो कैसे काम करता है, ठीक है। तो फिलहाल ये दो पॉइंट थे जो मुझे बताने थे। अब नेक्स्ट लेक्चर में मैं वर्क पावर एनर्जी, या अगर आप चाहो तो मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल भी आप यहाँ पे देख सकते हो। चलो मैं इसको भी बता देता हूँ कि जैसे ही चार्ज पार्टिकल अंदर एंटर करता है तो वहाँ पे क्यू वी क्रॉस बी वाला फॉर्मूला लगता है, और जब हम वो क्यू वी बी को M V square by R से इक्वेट करते हैं तो हमें वो रेडियस मिल जाती है। साइक्लोट्रॉन में भी ये चीज़ यूज़ होती है, तो हमें रेडियस मिल जाती है कि किस रेडियस में वो मूव कर रहा होगा। वेलोसिटी बढ़ाओगे तो रेडियस बड़ा हो जाएगा, वेलोसिटी कम करोगे तो रेडियस कम हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें होती हैं साइक्लोट्रॉन में, हम इस कंसेप्ट को यूज़ भी कर रहे होते हैं।
तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो मुझे बतानी चाहिए थी यहाँ पे, ठीक है। फ्रिक्शन आएगा तो मैं फ्रिक्शन में भी कुछ चीज़ों को इंक्लूड करूँगा। तो आज के लिए मैं इतना ही रख रहा हूँ। अगर कोई और डाउट्स रहते हैं, कुछ और चीज़ें रहती हैं तो आप नीचे आकर के पूछ सकते हो। बाकी जितनी चीज़ें मैंने बताई हैं इनके प्रॉपर नोट्स बना लो, एक क्विक कंसेप्ट वाला नोट्स बना लो जिसको आप डेली रिवाइज करो। सुबह उठ करके एक बार फॉर्मूला रिवीजन ज़रूर कर लेना, क्योंकि एग्जाम में मैटर ये नहीं करेगा कि आपने कितनी बुक सॉल्व करी है, मैटर ये करेगा कि एग्जाम के टाइम पे क्वेश्चन लिखने के टाइम पे कंसेप्ट आपके दिमाग में है या नहीं है। अगर वो फॉर्मूला आपके दिमाग में है तो क्वेश्चन देख करके ही फटाक से कर दोगे, और अगर नहीं है तो बस बैठे-बैठे सोचते रहोगे, ठीक है।